हेलो मैकेनिक दोस्तों, आज है मेरे पास Tvs apache R T R one sixty four V वाली वेरिएंट मेरे पास आई हुई है और आज की इस वीडियो में कम्प्लीटली थर्मल सेंसर के ऊपर एक्सप्लेन करने वाले हैं। आज की इस वीडियो में आपको डिटेल में बताएंगे कि थर्मल सेंसर कैसे वर्क होता है, इसके ख़राब हो जाने के बाद क्या-क्या आपको प्रॉब्लम फेस करना पड़ेगा और किस तरह से मल्टीमीटर से आप पता करें कि थर्मल सेंसर ख़राब है या सही है। आप सभी मैकेनिक भाइयों को अच्छी तरह से पता होगा कि अब की BS6 की गाड़ियों में सभी बाइकों में, छोटे से बड़े स्कूटर हो या बाइक हो, सभी में आपको थर्मल सेंसर देखने को मिल जाएगा। तो किस तरह से इसका क्वांटिटी आप चेक करके यह पता कर सकते हैं कि, कि हमारा थर्मल सेंसर सही है या ख़राब है, और यह ख़राब हो जाने के बाद किस तरह से इरिटेटिंग प्रॉब्लम करता है और चेकआउट करने का क्या है प्रॉपर तरीका, सारी चीज़ों को कवर करेंगे। तो आज की ये वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होगी। वीडियो अच्छी लगे वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और मेरे चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। चलिए बिना टाइम वेस्ट की वीडियो को शुरू करते हैं और आपको एक एक प्रोसेस बताते हैं थर्मल Sensor Cheak करने का, और साथ ही साथ आपको PDF शेयर करेंगे कंपनी क्या कहती है, कैसे इसका चेकआउट करने का तरीका है, क्या इसका प्रॉपर रीडिंग आएगा, सारा चीज़ आपको डिटेल में एक्सप्लेन करेंगे। तो वीडियो आज की बहुत ही इंटरेस्टिंग होगी, वीडियो में एंड तक बने रहिए। चलिए थर्मल सेंसर को चेकआउट करने का आपको प्रॉपर तरीका बताते चलते हैं। तो वीडियो को शुरू करने से पहले आप सभी मैकेनिक भाइयों को बताते चलें कि ये सबसे पहले यह कि बहुत से ऐसे मैकेनिक होते हैं जिसको थर्मल सेंसर के बारे में पता नहीं होता कि थर्मल सेंसर है क्या और कंपनी अकॉर्डिंग इसे लगाया क्यों गया। तो सबसे पहले आपको हम बता दें, थर्मल सेंसर जो है इसके ब्लॉक असेंबली में यहाँ टाइट होता है। जितनी भी BS6 की गाड़ियाँ आप देखिएगा तो ब्लॉक में यहाँ पर एक सेंसर होता है, पाँच सेंसर में एक नाम आता है इसका थर्मल सेंसर का। तो थर्मल सेंसर कंपनी अकॉर्डिंग इसलिए अटैच किया गया है, जितना भी हमारा जो इंजन का टेम्परेचर होता है कि हमारा इंजन अभी हीट पड़ा हुआ है या कूल पड़ा हुआ है, या कंप्लीट डिटेक्ट करके ECU को बताता है। अब यहाँ पे बात आती है कि यह चीज़ तो BS4 की गाड़ियों में भी देखने को मिलती है। तो हाँ, BS4 की आपको Bajaj Pulsar one thirty five L S, Bajaj की डिस्कवर और TVS की Apache R T R one sixty four V, two hundred four V, इन सभी बहुत ऐसे गाड़ियों में आपको BS4 में भी यह टेक्नोलॉजी देखने को मिलेगा। और अब आपको हम बताते चलते हैं कि जब हमारी गाड़ी का थर्मल सेंसर ख़राब हो जाता है तो किस तरह से हमारा RPM फ्लक्चुएट होता है और कितनी हमारी गाड़ी जो morning time starting problem face करवाती है। तो उसके लिए सबसे पहले क्या करेंगे, हम पास इंजन टेकोमीटर का यूज करेंगे, क्योंकि आप सभी को पता होगा मेरी जो वीडियो होती है कंप्लीट फुल्ली एक्सप्लेन करते हैं और साथ ही साथ PDF भी शेयर करते हैं, ताकि कहीं भी इन फ्यूचर आपके पास प्रॉब्लम आए तो आप हंड्रेड परसेंट सोल्यूशन निकाल सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले बाइक को स्टार्ट करते हैं और थर्मल सेंसर लगा होगा उस कंडीशन में देखेंगे हमारी गाड़ी का RPM क्या होगा, और उसके बाद थर्मल सेंसर ओपन करने के बाद हमारी गाड़ी का RPM क्या होगा। तो यहाँ पे फोर स्ट्रोक वन सिलेंडर पे इसे हम सेट कर देते हैं और चलिए गाड़ी को स्टार्ट कर लेते हैं। तो अभी गाड़ी को स्टार्ट करते हैं और आपको RPM दिखाते हैं इस जगह पे।
तो देख पा रहे हैं 840, 850 इस तरह से आरपीएम हमारा फ्लक्चुएट हो रहा है। थर्मल सेंसर अभी लगा हुआ है, यानी 850 और 60, 70, 80, 90 इस तरह से फ्लक्चुएट हो रहा है। अब चलिए इसके थर्मल सेंसर को ओपन करते हैं और आपको हम दिखाते हैं कि क्या इसके आरपीएम में इंक्रीजमेंट आता है या नहीं आता है। तो थर्मल सेंसर इस जगह पे लगा हुआ है, चलिए इसे ओपन कर लेते हैं। ये इसका वायर लाइन बना हुआ है, दो वायर होते हैं इसके अंदर। अभी इसको हम चेकआउट करेंगे। तो चलिए इसे ओपन करते हैं। अभी आपने देखा 850, 60, 70, 80, 90 इस तरह से आरपीएम फ्लक्चुएट कर रहा है। अब इसे ओपन करने के बाद कितना हमारा आरपीएम होगा उसके बारे में भी बताते हैं। तो मैकेनिक दोस्तों देख पा रहे हैं इसका जैसे हम थर्मल सेंसर ओपन किए और बहुत ही ज़्यादा इसका आरपीएम हाई हो चुका है, यानी 200 के करीबन हाई हो जाता है। और इस तरह से जब भी आप अगर इसके थर्मल सेंसर को ओपन कीजिएगा तो आपको बहुत ऐसे प्रॉब्लम फेस करने को मिलेंगे। जैसे अगर आपका थर्मल सेंसर कभी भी ख़राब हो जाता है, फिर इसके अगर वायरिंग वगैरह कभी कट हो जाते हैं, तो उस कंडीशन में आपको मॉर्निंग टाइम बहुत ही ज़्यादा स्टार्टिंग प्रॉब्लम को फेस करना पड़ेगा। और अगर BS6 की गाड़ी है तो आपको जो है मीटर में इसका चेक इंजन लाइट जलेगा। और कभी कभार ऐसा होता है कि इसके वायरिंग के कट होने से बहुत ही ज़्यादा हमारी गाड़ी मिसिंग करती है, क्योंकि इसका जो प्रॉपर जो इंजन का टेम्परेचर जो है ECU detect नहीं कर पाता है। अब हम बात करते हैं कंपनी इसके बारे में क्या कहती है, इसे कैसे चेकआउट करना है, और जब चेकआउट करना है तो मल्टीमीटर को कौन सी जगह पे कनेक्ट करना है, और चेकआउट करने के बाद क्या इसका प्रॉपर रीडिंग आता है, ख़राब होने के बाद क्या रीडिंग आता है, बीच में से वायर कटने के बाद क्या रीडिंग आता है, और थोड़ा सा फॉल्टी होने के बाद क्या रीजन आता है। तो चलिए सा, सारे रीडिंग आपको चेक करवाते हैं। उससे पहले आपको हम यह डिटेक्ट करवाते हैं कि जब हमारा कोई भी सेंसर या एक्चुएटर वर्क होता है उसके लिए जो है ECU से कितने वोल्ट का आउटपुट, ये जो इनपुट आता है इसको वर्क होने के लिए। तो सबसे पहले इसका इनपुट हम चेक करेंगे, इसके ये जो कपलर है इसके अंदर से। तो चलिए इसको चेक करने के लिए मल्टीमीटर का उपयोग करते हैं और आपको हम बताते हैं कितना वोल्ट लगता है इसको वर्क होने के लिए। तो इसको आउटपुट चेक करने से पहले आप सभी को बताते चलें, जब इसके आउटपुट आपको चेक करना है, जब इसकी रीडिंग जो है इसके डीसी सप्लाई के ऊपर रखना है। जैसे सपोज आपके पास इस तरह से एक मल्टीमीटर होगा, हम नॉर्मल चीज़ों के ऊपर ज़्यादा कवर करते हैं क्योंकि हमारी जो वीडियो है आफ्टर मार्केट मैकेनिक भाइयों के लिए ज़्यादा होती है, ताकि वो जो आसानी से सीख सके इन सभी BS6 की गाड़ियों को रिपेयर करना। तो आपके पास इस तरह से एक से डेढ़ सौ रुपये का एक मल्टीमीटर होना ज़रूरी है। तो जब इसका हम आउट इनपुट चेक करें कि इसके थर्मल सेंसर को वर्क होने के लिए कितना करंट आना चाहिए, तो सबसे पहले आपको डीसी सप्लाई चेक करना है, क्योंकि कोई भी सेंसर या एक्चुएटर को वर्क होने के लिए डीसी सप्लाई की आवश्यकता ज़्यादातर पड़ती है। तो उसके लिए सबसे पहले यहाँ पे हम 20 पे इसको होल्ड कर देंगे। इस जगह पे देख पा रहे हैं 20 वोल्ट पे इसको लगा दिए, ये डीसी सप्लाई चेक करने के लिए है। और आपको बताते चलें, जितनी भी BS6 की बाइक है, जितनी भी BS6 का स्कूटर है, चाहे वो कोई सी भी ब्रांड का हो, कोई भी सेंसर और एक्चुएटर को वर्क होने के लिए 5 वोल्ट का जो है इसका कनेक्शन होना एकदम काफ़ी हो जाता है। जैसे आपके सपोज ले लीजिए होंडा की एक्टिवा ले लीजिए, उसके अगर थर्मल सेंसर की अगर रीडिंग आप चेक कीजिएगा, इनपुट के थर्मल सेंसर को वर्क होने के लिए कितना वोल्ट का करंट आ रहा है, तो 5 वोल्ट का उसमें रीडिंग शो करेगा। तो 5 वोल्ट का अगर रीडिंग आ रहा है तो आप समझ लीजिए कि हमारा जो इनपुट आ रहा है उधर से एकदम प्रॉपर है। अब इसका आउटपुट कैसे चेक करना है उसके बारे में भी बताएंगे, और थर्मल सेंसर हमारा ख़राब हो गया या सही है उसके बारे में भी बताएंगे। तो सबसे पहले हमें यह चेक करना है कि थर्मल सेंसर वर्क होने के लिए 4 टू 5 वोल्ट उधर से हमारा बैटरी से वोल्टेज आ रहा है या नहीं आ रहा है। तो सबसे पहले क्या करेंगे, इसको एक जगह पे अच्छी तरह से होल्ड करते हैं ताकि आपको रीडिंग एकदम प्रॉपर दिख सके। तो चलिए इसको अच्छी तरह से होल्ड करते हैं। तो मैकेनिक भाई देख पा रहे हैं इसको मैंने जो प्रॉपर तरीके से होल्ड कर दिया है। अब आपको क्या करना है, सिर्फ आपको एक ही वायर लेना है, क्योंकि एक जो नॉर्मल वायर होता है बॉडी अर्थ के लिए काम करता है, जिसे हम आपस में कहीं भी टच कर सकते हैं। तो इस तरह से जो हमारा पॉजिटिव वायर है, इसके एक जो रेड कलर का लाइन बना हुआ है जिसके अंदर हमारा जो सप्लाई आता है डीसी सप्लाई, उसको चेकआउट करेंगे। तो आपको बताते चलें, अगर आप किसी भी बाइक का चेक कर रहे हैं या फिर टीवीएस की एंटॉर्क का चेक करें तो उसका किल स्विच एकदम हमेशा ऑन होना चाहिए। अगर किल स्विच अगर ऑन नहीं है फिर आपका थर्मल सेंसर प्रॉपर तरीके से डिटेक्ट नहीं करेगा, यानी इसके अंदर जो सप्लाई आना चाहिए वो नहीं आएगा। तो जब भी आप थर्मल सेंसर का इनपुट चेक करें तो आप याद रखें कि आपका जो है ये किल स्विच ऑन होना चाहिए। तो एक जो यह वायर है इसको इस वाले जगह पर पॉजिटिव पे ले लेते हैं और नेगेटिव वायर को यहाँ पे इसके बॉडी पे अटैच कर सकते हैं, या फिर यहाँ पे एक और वायर है। तो हम क्या है कि सिंगल हैंडेड चेक करें, थोड़ा सा टफ है, फिर भी आपको चेकआउट करने की कोशिश करते हैं। आप चलिए इग्निशन को ऑन करते हैं और आपको वोल्टेज सप्लाई दिखाते हैं। तो देख पा रहे हैं जैसे इसके इग्निशन को ऑन किए हैं तो 4.71 आ रहा है, यानी 471। एकदम मैकेनिक भाइयों को क्या है कि फुल्ली एक्सप्लेन हम करते हैं ताकि कहीं से कोई कन्फ्यूजन ना हो। तो इसका आपको मैंने बताया कि कोई भी थर्मल सेंसर को वर्क होने के लिए, चाहे BS6 हो BS4 हो, उसका 5 वोल्ट मिनिमम काफ़ी हो जाता है इसके थर्मल सेंसर को वर्क होने के लिए। ये देख पा रहे हैं प्रॉपर, ये थोड़ा सा हिल जा रहा है, सिंगल हैंडेड आपको बताएं तो 5 वोल्ट का इसके अंदर प्रॉपर जो करंट आ रहा है। अब यहाँ से आपको यह कंफर्म हो जाना चाहिए कि हमारा वोल्टेज का सप्लाई एकदम प्रॉपर तरीके से आ रहा है। अब हमें ये चेक करना पड़ेगा कि हमारा 100% थर्मल सेंसर ख़राब है। तो थर्मल सेंसर यह चेक ना कर लें कि आपका थर्मल सेंसर ख़राब है, क्योंकि बहुत समय ये होता है कि बीच में से वायर कट हो जाते हैं। अगर आपको प्रूफ चाहिए तो मैंने ऑलरेडी टीवीएस के स्टार सिटी प्लस BS6 का ऑलरेडी वीडियो बना रखा है, उसमें मैंने बताया है कि सिर्फ 2 वायर के कट जाने की वजह से कस्टमर कितना ज़्यादा परेशान हो गए थे, मॉर्निंग टाइम गाड़ी स्टार्ट हो ही नहीं रही थी। तो चलिए मल्टीमीटर को यहाँ से थोड़ा सा साइड करते हैं और आपको हम एक्सप्लेन करते हैं कि कैसे आप पता करें कि हमारा थर्मल सेंसर ख़राब है या फिर कम्प्लीटली जो है हमारा सिर्फ वायर कटा है। आपका ज़्यादा टाइम नहीं लेंगे। और अभी जैसे चेकआउट करेंगे आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में विजिट करना, वहाँ पे PDF है, कंपनी अकॉर्डिंग PDF आपको डाउनलोड करना है ताकि इन फ्यूचर कभी भी प्रॉब्लम आपको फेस ना करना पड़े। तो चलिए इसके थर्मल सेंसर को ओपन करते हैं और दिखाते हैं इसके चेकआउट करने का क्या है प्रॉपर तरीका, और मल्टीमीटर से जब आप चेक करें तो कौन सी जगह पर इसका रीडिंग आप असेंबल कीजिएगा। तो चलिए इसे जो है 16 mm के एक स्पिनर से ओपन करते हैं और देखते हैं इसके अंदर क्या है थर्मल सेंसर के कुछ खास।
तो थर्मल सेंसर को ओपन करने के लिए इस तरह से सिक्सटीन एम एम का स्पिनर लगेगा और अदर गाड़ियों में अदर स्पिनर लगेगा। तो इसको जब भी ओपन करें रिंग स्पिनर से ही ओपन करें ताकि स्लीपिंग का एकदम चांसेस ना रहे, वरना अगर आप साइड से या फिर और अदर टूल से ओपन करते हैं तो फिर स्लीपिंग का चांसेस बढ़ जाएगा। तो चलिए इसके थर्मल सेंसर को ओपन कर लेते हैं और इसको आपको मल्टीमीटर से प्रॉपर रीडिंग बताएंगे जो कंपनी अकॉर्डिंग बताया गया है और फेलियर कितना आता है इसका मल्टीमीटर में उसके बारे में भी बताएंगे। तो देख पा रहे हैं जैसे इसके थर्मल सेंसर को ओपन किया कुछ इस तरह से इसका मैन्युफैक्चरिंग है। ये देखें, ये जो पार्ट है ये कम्प्लीटली इसके इंजन में ब्लॉक में अंदर लगा होता है और यही टेम्परेचर डिटेक्ट करता है। ये देखिए थर्मल सेंसर, ये है थर्मल सेंसर और इसकी जो है कंप्लीट जो यही डिसाइड करके बताता है कि आपका टेम्परेचर भी किस कंडीशन में है। जल्दी आपका टाइम ज़्यादा नहीं लेंगे, फटाक से आपको बताते हैं कंपनी अकॉर्डिंग क्या है चेक करने का तरीका। तो सबसे पहले आपको जो है मल्टीमीटर को एक प्रॉपर जगह पे होल्ड करना होता है जब भी इसको चेकआउट करना है। तो जब भी कोई भी आप अगर सेंसर चेकआउट करते हैं, चाहे टीवीएस की कोई सा भी मॉडल हो, सेम जगह पे आपको लगाना है। टीवीएस का स्कूटर हो या फिर बाइक हो, जेस्ट हो या फिर टीवीएस की जुपिटर हो, टीवीएस की एंटॉर्क हो, टीवीएस की पेप प्लस हो, टीवीएस की अपाची हो, कोई भी गाड़ी रेडियन सिटी प्लस सभी में एक जगह पे लगाना है। वह जगह है यहाँ पे अगर आप देखें तो एक जगह पे ओम्स का साइन बना हुआ है, यहाँ पे ये वाला साइन आपको नज़दीक करके दिखाते हैं इन फ्यूचर, क्योंकि मल्टीमीटर में सभी जगह पे अलग-अलग होता है। ये जो शाइन बना होता है ये पिकअप कॉइल के लिए और इसके सेंसर्स को चेक करने के लिए होता है। तो यहाँ पे हम जो चेक करेंगे थर्मल सेंसर इस वाले शाइन पे चेक करेंगे और जब हम यहाँ पे क्वांटिटी ये जो लगाएंगे, ये हम लगाएंगे ट्वेंटी के पे, बीस हज़ार इस जगह पे जो ट्वेंटी के लिखा हुआ है ये आपको प्रॉपर, हाँ ये देखिए इसका जो मार्क लगाए हम ट्वेंटी के पे लगा चुके हैं। अब चलिए इसका वोल्टेज चेकआउट करते हैं। कंपनी अकॉर्डिंग क्या कहा जाता है कि जब भी आपका ये जो वायरिंग में फेलियर रहेगा, अगर बीच से वायरिंग कट हो गया या फिर यहाँ से इसके अंदर वाले वायरिंग में कट हो गया, तो बिना कुछ किए आप इसके मल्टीमीटर से चेक कर सकते हो। जब मल्टीमीटर में इसमें वोल्टेज जो आएगा वो आएगा फोर पॉइंट, सॉरी मैंने फोर पॉइंट बोला है, यहाँ पे जो है पाँच वोल्ट फोर्टीन यानी इस जगह पे है। तो इसको मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे, वहाँ से आप ले लीजिएगा। और ये जो कंप्लीट PDF आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए आपको अभी चेकआउट करके दिखाते हैं जब हमारा सही है किस तरह से रीडिंग चेक करेंगे। तो आपको मैंने शुरू में ही बताया कि मेरी जो वीडियो होती है कंप्लीट एक्सप्लेन के साथ होती है। तो हम इसको तीन तरह से चेक करेंगे। एक तो इसे ओपन करके चेक करेंगे, फिर क्या है कि इसको असेंबल करके चेक करेंगे, फिर इसको क्या है कि गाड़ी को स्टार्ट करके प्रॉपर रीडिंग चेक कराएंगे, ताकि इन फ्यूचर कभी भी आपके पास बाइक आती है तो इसको आप अच्छी तरह से चेकआउट कर सकते हैं। तो यहाँ पे देख पा रहे हैं जो एक येलो कलर का है प्लस रेड कलर का है, इसके अंदर हम इसके ब्लैक वाले नीडल को अटैच कर देंगे और इसको जो रेड वाला वायर है इसके रेड वाले वायर में अटैच कर देंगे। ये देख पा रहे हैं। इसको ओपन करने के बाद जो इसकी प्रॉपर रीडिंग होती है, ये इसका ये देख पा रहे हैं छः वोल्ट निन्यानवे यानी सात वोल्ट के करीबन आता है। इसको ओपन करने के बाद अगर आप चेक करते हैं, और यह थर्मल सेंसर एकदम प्रॉपर है और सही है, ख़राब होने के बाद पाँच वोल्ट चौदह पॉइंट आएगा, जो आप PDF में देख सकते हैं। एक बार फिर से सुन लें, ख़राब हो जाने के बाद चौदह पॉइंट सॉरी चार पॉइंट जो है चौदह वोल्ट आएगा, पाँच पॉइंट चौदह वोल्ट। आप PDF ज़रूर से ज़रूर डाउनलोड कर लीजिएगा, डिस्क्रिप्शन में रहेगा। यह इसका ओपन करने के बाद का वोल्टेज। अब चलिए इसको यहाँ पे थर्मल सेंसर को असेंबल करते हैं और फिर आपको हम चेकआउट करते हैं, फिर गाड़ी को स्टार्ट करके चेकआउट करेंगे क्या कुछ हीट होने के बाद कुछ बदलाव आता है। सारे स्टेप यूज करके दिखाएंगे, सभी गाड़ियों में इसी तरह से वर्क होगा। इसे देख पा रहे हैं, इसको मैंने असेंबल कर दिया है। अब चलिए देखते हैं इसको असेंबल करने के बाद कुछ वोल्टेज में बदलाव आता है या नहीं आता है। तो फिर से चलिए इसके वोल्टेज को चेकआउट करते हैं। तो थोड़ा सा बदलाव आया है और ये देख पा रहे हैं फोर पॉइंट फिफ्टी फाइव। चलिए एक बार गाड़ी को स्टार्ट कर लेते हैं। इसी कंडीशन में हो सकता है टेम्परेचर हीट होने के बाद कुछ अप डाउन हो। कंप्लीट सभी प्रूफ के साथ आपको बता रहे हैं। गाड़ी को स्टार्ट कर लेते हैं। तो स्टार्ट होने के बाद कोई इसके अंदर फ्लक्चुएशन आपको देखने को नहीं मिला, क्योंकि मैंने भी इसे चेकआउट कर लिया कि स्टार्ट होने के बाद कोई रीडिंग बढ़ता नहीं है। तो आप इसे ओपन करके भी चेक कर सकते हैं और फिटिंग करके भी चेक कर सकते हैं। तो जब सही रहेगा हमारा थर्मल सेंसर तो क्या होगा कि फिटिंग में आप चेक करें तो देख पा रहे हैं आपको रीडिंग दिख रहा होगा चार और पंद्रह, चार पॉइंट पंद्रह दिख रहा होगा। और उसके बाद ओपन करने के बाद आपने पहले रीडिंग देख लिया कि ओपन में हमारी जो थर्मल सेंसर का रीडिंग जो सात के करीबन चला जाता है, छः निन्यानवे। तो और जब यह ख़राब हो जाएगा तो पाँच पॉइंट चौदह ही आएगा, आप याद रख लें इस चीज़ को। तो जैसे इसके मल्टीमीटर को ये जो चेकआउट करने के लिए थर्मल सेंसर को ओपन किए, इसका रीडिंग देखिए बढ़ता चला जाता है और जाके ये जो सिक्स नाइन्टी नाइन और सेवन हंड्रेड पे जाके रुक जाएगा। अभी देखिएगा बढ़ता चला जाएगा। तो हर स्टेप से आपको उम्मीद करते हैं कि सीखने लायक मिल गया होगा कैसे आपको थर्मल सेंसर को चेकआउट करना है। इन फ्यूचर कभी भी प्रॉब्लम आता है तो आप आसानी से चेकआउट कर सकते हैं। अभी जाके देखते हैं कहाँ पे ये होल्ड होता है, फिर प्रॉपर रीडिंग वहाँ से आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। अभी देखते हैं बढ़ता जा रहा है। तो इसको मैंने अटैच कर दिया, इसका देख पा रहे हैं रीडिंग अभी भी फ्लक्चुएट हो रहा है। अब ये जो सिक्स नाइन्टी नाइन पे जाके रुक जाएगा। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं आपको कम्प्लीटली सारा स्टेप पता चल गया होगा कैसे इसको चेकआउट करना है थर्मल सेंसर को। और सबसे नॉर्मल क्या है कि जब भी आपकी गाड़ी मॉर्निंग टाइम बहुत ही ज़्यादा स्टार्टिंग प्रॉब्लम करती है और आरपीएम इसका बहुत ही ज़्यादा फ्लक्चुएट होता है, एक जगह जगह पे स्थिर नहीं होती, तो आप हंड्रेड परसेंट समझ जाइए कि हमारा थर्मल सेंसर से ही इशू है। तो उम्मीद करते हैं आपको वीडियो अच्छी लगी हो। वीडियो अच्छी लगी हो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और मेरे चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कीजिए और सपोर्ट कीजिए। सपोर्ट की बहुत ही ज़्यादा आवश्यकता है। चलिए फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।